तो स्वागत है आप सभी का gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में आप लोगों को पता होगा कि मैं ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर नंबर सिक्स है baagobahar, इसका टोटल Solution कराने वाली हूँ, यानी कि सारे Subjective और सारे Objective क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में कंप्लीट करा देने वाली हूँ। एक बात और, इस चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में एकदम मस्त और ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई थी। baagobahar नाम की दास्तान है, ये कोई कहानी अफसाना नहीं है, ये एक दास्तान है और पूरी दास्तान, पूरी कहानी को बहुत ही खूबसूरत ये कहानी है। पूरे चैप्टर को, पूरी कहानी को मैं इसके पहले वाले वीडियो में कंप्लीट करा चुकी हूँ। तो अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिए, इसका पहले वाला वीडियो देख लीजिएगा और पूरे चैप्टर को अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। इस चैप्टर के राइटर मीर अमन दहलवी के बारे में भी जितना भी डिटेल्स दिया गया आप लोगों के बुक में, वो सारा डिटेल्स भी मैं आप लोगों को बताई थी। अगर आप लोग चैप्टर पढ़े रहेंगे तो आज के इस वीडियो में जितना भी क्वेश्चन आंसर मैं आप लोग को करा रही हूँ वो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। तो ज़रूरी है कि आप पहले चैप्टर पढ़ लिया करें, तब आप लोग क्वेश्चन Objective हो या फिर Subjective हो क्वेश्चन करेंगे ना, तो क्वेश्चन का आंसर जो है ना माइंड में फिट होते चला जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिए, अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट पहले ही शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और वीडियो को लाइक भी कर देना है, चैनल पर नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। So without any delay let's go to start.
हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी पहले से चैप्टर का नाम लिखा हुआ है baagobahar और राइटर है मीर अमन दहलवी। सबसे पहले तो हम लोग मारूजी सवालात यानी कि Objective क्वेश्चन और उसके बाद से Subjective क्वेश्चन करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न, सबसे पहला Objective क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है कि baagobahar का ताल्लुक किस सिन्फ से है। जब मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई थी कि याद रखिएगा baagobahar जो है ना ये एक दास्तान है। Option number A is the right answer. Chapter पढ़े तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। ठीक है, तो फटाफट मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग आंसर कीजिएगा। baagobahar किसकी तसनीफ़ है? तो वो है मीर अमन दहलवी की, यानी कि option number C is the right answer. एकदम हलवा क्वेश्चन है, चैप्टर पढ़ेंगे, पढ़े होंगे ना तो सारा क्वेश्चन आप लोगों को एकदम हलवा लगेगा। जिस तरह हलवा खाने में आसानी, आसानी से हम लोग खा लेते हैं, ज़्यादा चबाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बिल्कुल उसी तरह आप लोग क्वेश्चन को देख कर ही उसका आंसर बता पाएंगे, ज़्यादा आप लोग को दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा अगर आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो। तो baagobahar कहाँ लिखी गई? तो वो लिखी गई थी, मैं आप लोग को बताई हूँ, फोर्ट विलियम कॉलेज में। Option number A is the right answer. देखिए कितना आसान सा सवाल है। baagobahar किस किताब का तर्जुमा है? तो चहार दरवेश। baagobahar पर मुसन्निफ़ को कितने रुपए का इनाम मिला था? तो पाँच सौ रुपये का इनाम मिला था। ऑप्शन नंबर बी में पाँच सौ है, टिक कर दीजिए फटाफट। baagobahar किस किताब, baagobahar किताब किस साल मुकम्मल हुई? तो वो अठारह सौ एक में लिख कर तैयार किया गया था, मुकम्मल हुई थी। ठीक है, baagobahar में कितने दरोश, दरवेशों के वाक़ात को बयान किया गया है? तो चार दरवेशों के, ये भी मैं आप लोगों को बताई थी, सारा हर एक एक पॉइंट आप लोगों को बता चुकी हूँ। किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन दहलवी ने baagobahar जैसी किताब तर्जुमा की? तो वो थे John Gilchrist, option number A. शहज़ादे के वालिद और मलिक सादिक के दरमियान क्या रिश्ता था? तो दोस्ती का रिश्ता था।
ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। शहज़ादा फ़कीर को कितनी अशरफियाँ देता है? तो एक ही अशरफी देता है। अंधे फ़कीर का ताल्लुक़ किस मुल्क से था? तो हिंदुस्तान से, वह हिंदुस्तानी अंधा फ़कीर था। सफ़र पर रवाना होने से पहले मुबारक ने बाज़ार से कौन कौन सी चीज़ें ख़रीदी? तो वो ख़रीदा था ये इत्र। मतलब ये मैं आप लोगों को इतना ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट भी नहीं है क्वेश्चन, लेकिन एक आध बार पूछा जा चुका है तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि मुबारक मलिक सादिक से किस मकसद किस मकसद के तहत मिलने गया? मुबारक मलिक सादिक से किस मकसद के तहत मिलने गया? तो चालीसवां बंदर, ये यहाँ पर आ, आप बोल सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पर आंसर गलत दिया है, हुकूमत की वजह से गया था ना, क्योंकि उसका जो आप बोल सकते हैं शहज़ादा था, चीन माचीन का शहज़ादा, उसको हुकूमत नहीं मिल रही थी, ठीक है, जिसके वजह से इसी मकसद की वजह से गया रहता है मलिक सादिक के पास मुबारक। तो इसका ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, यहाँ पर ए दिया गया आंसर, आ, मेरे हिसाब से इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मलिक सादिक ने शहज़ादे की मदद के लिए कौन सी शर्त रखी? तो मलिक सादिक ने शहज़ादे की मदद के लिए रखी थी गुलबदन की तलाश, ठीक है, उस लड़की का नाम गुलबदन था, ठीक है। मीर अमन दहलवी की पैदाइश कहाँ हुई? तो दिल्ली में हुई थी। किस साल मीर अमन का तकर्रुर फोर्ट विलियम कॉलेज में हुआ था? तो अट्ठारह सौ एक में ही फिर फोर्ट विलियम कॉलेज में मीर अमन जॉब किए थे, मतलब उसी से संबंधित हो गए, उनका तकर्रुर अठारह सौ एक में हुआ था। मीर अमन को माहनामा कितना मिलता था, यानी कि मंथली कितना कितना रुपया उनका मंथली आप बोल सकते हैं इनकम था? तो वो चालीस रुपये, चालीस रुपये माहनामा पर वो फोर्ट विलियम कॉलेज में उनका तकर्रुर हुआ था, उसमें जॉब कर रहे थे। मीर अमन की शोहरत किस किताब से हुई? तो बाग़-ओ-बहार नाम की किताब से। बाग़-ओ-बहार किस साल तबाह हुआ, किस साल प्रकाशित किया गया था बाग़-ओ-बहार को? तो अट्ठारह सौ चार, option number C is the right answer. Mir Aman का तखल्लुस क्या है? तो वो था Lutf, option number A is the right answer. अब यहाँ पर हो गया आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। अब यहाँ से स्टार्ट होगा Subjective क्वेश्चन, और Subjective क्वेश्चन में भी सबसे पहला मुख्तसर तरीन सवालात यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। बाग़-ओ-बहार का ताल्लुक किस से है? दास्तान से। बाग़-ओ-बहार किसकी तसनीफ़ है? मीर अमन दहलवी की। बाग़-ओ-बहार कहाँ लिखी गई? फोर्ट विलियम कॉलेज में। बाग़-ओ-बहार किस किताब का तर्जुमा है? चार दरवेश का। बाग़-ओ-बहार पर कितने मुसन्निफ़ को कितने रुपए का इनाम मिला? पाँच सौ रुपये। बाग़-ओ-बहार की सन इशाअत मतलब कब प्रकाशित किया गया? अठारह सौ चार। बाग़-ओ-बहार में कितने दरवेशों के वाक़ात? तो चार दरवेशों के वाक़ात। किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग़-ओ-बहार जैसी किताब लिखी? जॉन गिलक्रिस्ट। इस इक़्तिबास में किन किन मुल्कों का जिक्र है? चीन, माचीन और हिंदुस्तान, दो ही मुल्कों का जिक्र है। शहज़ादे के वालिद वालिद मलिक सादिक के दरमियान क्या रिश्ता था? तो दोस्ती का। शहज़ादा फ़कीर को कितनी अशरफियाँ देता है? एक अशरफी। अंधे फ़कीर का ताल्लुक किस मुल्क से था? तो हिंदुस्तान से था। हो गया फटाफट। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर मुख्तसर सवालात यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। मुबारक शहज़ादे को उसके चचा से निजात दिलाने के लिए क्या मशवरा देता है? तो देखिए जवाब में ऑलरेडी लिखा हुआ है, मुबारक शहज़ादे को उसके चचा से निजात दिलाने के लिए यह मशवरे देता है कि जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास चलो, वह तुम्हारे वालिद के मरहूम, तुम्हारे वालिद मरहूम का दोस्त है। उसके सामने मैं तुम्हारे साथ तुम्हारा चचा के मुज़ालिम को बयान करूँगा। मुमकिन है कि वह तुम्हारे बाप की दोस्ती को याद करके एक चालीसवां बंदर जो बाकी बच गया बच बच गया था तुझे दे दे और उसकी मदद से तेरा मुल्क तेरे हाथ में आ जाए। देखिए वहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में था ना चालीसवां बंदर, एक मिनट आ, एक मिनट, ये इसका ऑप्शन नंबर ए ही होगा, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, सफ़र पर रवाना होने से पहले मुबारक ने बाज़ार से कौन सी चीज़ें ख़रीदी? तो सफ़र पर रवाना होने से पहले मुबारक ने इत्र वगैरह ख़रीदा और जो भी मतलब मलिक सादिक के यहाँ जाने के खातिर जो भी सामान ज़रूरी लगा उसे मुबारक को, वो सारा चीज़ ख़रीद लिया। जिन्नातों के बादशाह को जो मतलब वहाँ पर जो चीज़ें चाहिए होती है वो हर एक सामान ख़रीदा और तब सफ़र पर रवाना हुआ। सुलेमानी सुरमे की क्या खूबी थी? तो सुलेमानी सुरमे की खूबी यह थी कि जब कोई आदमी उस सुरमे को अपनी आँखों में एक दो सलाई में लगा लेता था लगाता था तो उसके उसको जिन्नातों की दुनिया नज़र आने लगती थी, जिसमें जिन्नातों और उनके सारे लवाज़मात सामने होते थे। यहाँ तक कि जिन्नात मुतहर्रिक और सरगर्म नज़र आते थे। सुरमा लगाने वाला उन जिन्नातों से गुफ्तगू भी कर सकता था। ठीक है, सुलेमानी सुरमा की यही खूबी थी कि जो भी इसे लगाता था अपनी आँखों में वो जिन्नातों की दुनिया को देख सकता था और जिन्नातों के लोगों से मतलब जिन्नातों से बात कर सकता था। ठीक है, मुबारक मलिक सादिक से किस मकसद के तहत मिलने गया? तो मुबारक मलिक सादिक से मिलने इस मकसद से गया कि शहज़ादे को उसके चचा के जुल्म से निजात दिलाए। पहली बात तो यह कि शहज़ादे के चचा ने उसके बाप का मल मलिक मलिक नहीं सॉरी उनका उसके बाप का मुल्क हड़प लिया था और अब उसकी जान मारना चाहता था। शहज़ादे की जान बचाने और उसके बाप का गज़ब किया हुआ, एक मिनट, हाँ, गज़ब किया हुआ मुल्क उसे वापस दिलाने के लिए मलिक जो मुबारक है मलिक सादिक के पास गया था। ठीक है, अब देखिए पांचवा क्वेश्चन कि शहज़ादा फ़कीर की बेटी को देखकर क्यों बेहोश हो गया? शहज़ादा फ़कीर की बेटी को देखकर इसलिए बेहोश हो गया कि एक तो वह लड़की की नहायत ही, एक लड़की वह नहायत जो लड़की थी, एक तो वह बहुत ही ज़्यादा हसीन व जमील थी, दूसरी बात की वही लड़की थी जिसकी तलाश में मलिक सादिक ने उसे भेजा था। जब उसने मलिक सादिक की वही तस्वीर को हाथ में लेकर उस लड़की से मिला तो वही लड़की थी जिसकी तलाश में वह सात साल से दर दर की खाक छान रहा था। चुनांचा उसकी हुस्न व जमाल को देखकर शहज़ादा बेहोश हो गया। ठीक है, शहज़ादा फ़कीर की बेटी को देखकर बेहोश हो गया क्योंकि वो वही लड़की थी जिसे वो सात सालों से ढूंढ रहा था और जो कि बहुत ही ज़्यादा हसीन और जमील थी, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मलिक सादिक ने शहज़ादे की मदद के लिए कौन सी शर्त रखी? मलिक सादिक ने शहज़ादे की मदद के लिए शर्त रखी कि मेरा भी एक काम है, अगर तूने मेरा काम कर दिया और इसमें ज़र्रा बराबर भी ख़यानत नहीं किया तो मैं हर तरह से तुम्हारी मदद करूँगा। ठीक है, सातवां सवाल है कि मलिक सादिक ने शहज़ादे को किस बात की ताकीद की? मलिक सादिक किस बात, किस तरह धमकाया शहज़ादे को, ये आप लोगों को बताना है। जवाब में देखिए लिखा हुआ है कि मलिक सादिक ने शहज़ादे को इस बात की ताकीद की थी कि मेरे काम को नहायत होशियारी और ईमानदारी से करेगा, चूँकि तू अभी नौ नौखेज़ लड़का है, इसलिए तुझे बार बार ताकीद करता हूँ कि जज्बात में आकर कोई ख़यानत ना करना, वरना तू आफत में पड़ जाएगा और तुझे मेरी मदद के बजाय बहुत सी परेशानियाँ उठानी पड़ेगी। यही बात मतलब जो है ना मलिक सादिक शहज़ादे को धमकाया रहता है कि तू अभी नौजवान लड़का है, तू जज्बात में आकर कोई गलत काम मत कर देना, इस लड़की की मतलब खूबसूरती पर आकर तुम इसको उधर ही लेकर अगर रह गया तो समझ जाना कि मुझसे बुरा इंसान, मतलब मेरे से बड़ा दुश्मन तुम्हारा और कोई नहीं होगा, तुम्हें बहुत सारी परेशानियां उठानी पड़ेगी अगर तुम जज्बात में आकर कोई गलत कदम उठा दिए तो। ठीक है, आठवां क्वेश्चन देखिए, फ़कीर ने अशरफ़ी लेकर शहज़ादे से क्या कहा? तो फ़कीर ने अशरफ़ी लेकर शहज़ादे से कहा कि ए दाता, खुदा तेरा भला करे, तू शायद मुसाफिर है, इस मुल्क का बाशिंदा नहीं, किसी ने मुझे एक कौड़ी या एक लुकमा भी नहीं दिया। इस तरह उस फ़कीर ने शहज़ादे को बहुत सी दुआएं दे डाली। ठीक है, वो जो फ़कीर है वह शहज़ादे को यही दुआ देता है कि ए खुदा इसका भला कर, तेरी जो भी ख्वाहिश है वो तेरी ख्वाहिश पूरा हो जाए। यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है जो मुझे एक कौड़ी या फिर एक लुकमा भी दे दे, लेकिन तू लगता है कि इस मुल्क में नया आया हुआ है, तूने मुझको भीख दी और खुदा तेरा भला करे। अब देखिए नाइन नंबर सवाल कि पूरे मुल्क में फ़कीर की बेटी की शोहरत क्यों थी? पूरे मुल्क में फ़कीर की बेटी की शोहरत इसलिए हुई कि वह अगरचे फ़कीर की बेटी थी लेकिन इस कदर खूबसूरत थी कि हुस्न व जमाल में अपना सानी नहीं रखती थी। इसके अलावा निहायत ज़ी शऊर और सलीक़ेमंद थी। इस तरह उसके हुस्न व जमाल की शोहरत रफ्ता रफ्ता पूरे मुल्क में फैल गई थी। यही बात थी और उसी वजह से फ़कीर की बेटी की शोहरत चारों तरफ फैली हुई थी। ठीक है, अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन जो कि पाँच नंबर का होता है, आप लोगों को लंबा लंबा लिखना रहता है। तो सबसे पहला सवाल कि शहज़ादे के सफ़र का हाल अपनी ज़ुबान में लिखिए। जवाब देखिए, जवाब में लिखा हुआ है शहज़ादे चीन के एक बादशाह का बेटा है, बादशाह का बेवक्त इंतकाल हो जाता है और शहज़ादा बे बे यार व मददगार रह जाता है। बे यार, अच्छा, शहज़ादा बेयार व मददगार रह जाता है। शहज़ादे के चचा उसके बाप की हुकूमत पर कब्ज़ा कर लेता है और किसी तरह शहज़ादे को मार डालने की तदबीर करता है। मुबारक जो उसके बाप का पुराना नमकख्वार रह है वह शहज़ादे की मदद के लिए उठ खड़ा होता है और जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास शहज़ादे को ले जाता है। मलिक सादिक शहज़ादे के वालिद का दोस्त था, उससे तो मतलब वो जो शायद वो शहज़ादे की कुछ मदद कर सकता था, इसी वजह से मलिक सादिक जो है ना शहज़ादे को वहाँ पर लेकर गया। एक महीने के तवील सफ़र के बाद मुबारक शहज़ादे को साथ लेकर मलिक सादिक के दरबार में पहुँच कर मलिक सादिक से शहज़ादे का तारुफ़ कराता है। मलिक सादिक शहज़ादे की मदद के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन उसे भी एक माशूका की तलाश है जिसकी तस्वीर वह शहज़ादे को देता है और तलाश के लिए कहता है, लेकिन वह बार बार शहज़ादे को माशूक को देखकर ख़यानत न करने की ताकीद करता है क्योंकि वह माशूका मलिक सादिक की अमानत थी। सात सालों तक जंगलों और आबादियों की खाक छानने और तवील तलाश के बाद शहज़ादे को आखिरकार माशूका मिल जाती है। उस हसीन व जमील माशूक को देखकर शहज़ादा अपना होश व हवास खो बैठता है, लेकिन जब मुबारक की कोशिशों से अपने होश व हवास में वापस आता है तो वह माशूका और उसकी फ़कीर की बाप उस फ़कीर बाप के सामने मलिक सादिक का तज़किरा नहीं करता है। वो बताता नहीं है कि मलिक सादिक हमको भेजा है, वो बोलता है कि सौदागर, मैं किसी सौदागर से ये फ़ोटो को मैं ख़रीदा हूँ। वही सारी बात थी, आगे आप लोग लिख सकते हैं। दूसरा सवाल है कि मुबारक ने शहज़ादे के लिए कौन सी खिदमात अंजाम दी। जवाब में लिखा हुआ है कि मुबारक ने शहज़ादे के लिए गैर मामूली खिदमात अंजाम दी। शहज़ादे के वालिद जब बादशाह हुआ करते थे तो उस वक्त से मुबारक शहज़ादे के बाप का वफ़ादार खादिम था। जब शहज़ादे के बाप का इंतकाल हो गया और उसके चचा ने बाप के मुल्क को गसब करके बादशाह बन बैठा और शहज़ादे को रास्ते से हटाने यानी कि मार डालने के फ़िक्र मार डालने की फ़िक्र करने लगा तो शहज़ादा उसकी साजिश से बिल्कुल बेखबर था। लेकिन मुबारक बज़ाहिर तो उसका चचा के दरबार में मुलाजिम था, लेकिन वह शहज़ादे के बाप के नमक ख्वार होने की वजह से शहज़ादे से गहरी हमदर्दी रखता था। उसको शहज़ादे के ख़िलाफ़ साजिश का इल्म हो गया क्योंकि उसने शहज़ादे की चचा के दरबार में भी अपना असर रसूख बना लिया था। चुनांचे बादशाह ने मुबारक से ही शहज़ादे को ठिकाने लगाने या कत्ल कर देने का मशवरा किया तो उसने नहायत होशियारी से बज़ाहिर हमदर्द बनकर बादशाह को मशवरा दिया कि शहज़ादे को ऐसे कत्ल करने में बदनामी का ख़तरा है, इसलिए उसे मैं शिकार के बहाना जंगल में ले जाता हूँ और वहीं उसे ठिकाने लगा दूँगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा। बादशाह को यह मशवरा पसंद आया, उसने बादशाह को इस तदबीर पर अमल करने की इजाज़त दी और चुनांचे मुबारक शहज़ादे को इसी बहाने दरबार से बाहर निकाल कर निकाल कर ले गया। बादशाह ने तो ये समझ रहा था बादशाह तो ये समझ रहा था कि उसके रास्ते का कांटा निकल गया, लेकिन हकीकत में मुबारक शहज़ादे को जान बचाने के लिए ले गया था। मुबारक ने शहज़ादे को तमाम साजिशों से आगाही दी और उसके उसको मशवरा दिया कि अब जान बचाने के लिए एक ही सूरत है कि जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास तुम चलो। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख लेंगे। तीसरा सवाल देखिए, मीर अमल को मीर अमन दहलवी को बाग़ बहार पर क्यों इनाम मिला? जवाब लिखा हुआ है ऑलरेडी कि बाग़ बहार की तसनीफ़ पर मीर अमन को इसलिए इनाम मिला कि यह खालिस हिंदुस्तानी ज़ुबान में थी। इस किताब के अक्सर व बेशतर अल्फाज और इस्तिलाहात खालिस हिंदुस्तानी थे और हिंदुस्तानी के तमाम तबके के लोग उसे पढ़कर अच्छी तरह समझ सकते थे। वैसे तो मीर अमन ने बाग़ बहार के अलावा गंज खूबी के नाम से एक और किताब लिखी। गंज खूबी तर्जुमा के शकल में पेश की गई थी, लेकिन इस किताब में बाग़ बहार वाली कैफ़ियत नहीं थी, इसलिए इस किताब की वह पज़ीर पज़ीराई नहीं हो सकी जो बाग़ बहार की हुई। यहाँ तक कि किसी ने उसे तवज्जो से पढ़ा भी नहीं। बाग़ बहार दरअसल अमीर खुसरो की मशहूर फ़ारसी दास्तान चहार दरवेश का उर्दू तर्जुमा है। चहार दरवेश का उर्दू तर्जुमा दरअसल बाग़ बहार से क़िब्ल मीर अता हुसैन तहसीन ने नौ तर्ज मुरस्सा के नाम से किया था। मीर अमन जब बाग़ बहार की तसनीफ़ कर रहे थे तो उनके पेश नज़र अता हुसैन तहसीन की नौ तर्ज मुरस्सा भी थी। बाग़-ओ-बहार की ज़ुबान की यह खूबी थी कि यह ठेठ हिंदुस्तानी ज़ुबान में थी, जिसे उर्दू के लोग मसलन हिंदुस्तान, हिंदू व मुसलमान, औरत, मर्द, बूढ़े और जवान, ख़ास व आम सभी आपस में बोलते थे। देखिए, मैं आप लोगों को बताई भी थी कि चार दरवेश जो कि फ़ारसी का किताब था, फ़ारसी में लिखा गया दास्तान का किताब था, लिखने वाले अमीर खुसरू थे। इसको भले ही मीर अमन दहलवी बाग़-ओ-बहार की किताब के नाम से उर्दू में ट्रांसलेट किए, लेकिन मीर अमन को ट्रांसलेट करने से पहले ही मीर अता हुसैन तहसीन ने ट्रांसलेट कर दिया था इसको उर्दू में, और उस किताब का नाम था नौ तर्ज मुरस्सा। मैं आप लोग को बताई थी। ये लंबा चौड़ा आप लोग को लिख सक, मतलब आप लोग लिख सकते हैं, और आप लोग चाहे तो इसको शॉर्ट कट करके छोटा भी कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए चार नंबर सवाल की बाग़-ओ-बहार हिंदुस्तानी तहज़ीब व तमद्दुन से मेल खाती है या नहीं, वजाहत कीजिए। बाग़-ओ-बहार नाम का जो ये किताब है ये हिंदुस्तानी सभ्यता से मेल खाती है कि नहीं, आप लोगों को बताना है। तो मीर अमन की तसनीफ़ बाग़-ओ-बहार की ज़ुबान इस कदर सादा और रवा है कि हिंदुस्तानी तहज़ीब व तमद्दुन से पूरी तरह हम आहंग है, यानी कि पूरी तरीके से मेल खाती है। इसकी ज़ुबान की रवानी ही थी कि जैसे ही यह किताब मंज़र आम पर आई, इसकी मकबूलियत और शोहरत बहुत तेज़ी से फैलने लगी। जैसे ही इस किताब को प्रकाशित किया गया ना, वैसे ही इस किताब की मकबूलियत और बहुत ज़्यादा शोहरत होने लगी। यहाँ तक कि इस किताब की इसी खूबी के वजह से मीर अमन को फोर्ट विलियम कॉलेज की तरफ से इनाम भी मिला था। मीर अमन के बाग़-ओ-बहार का शुमार उर्दू नसर की मकबूल तरीन किताबों में होता है, जो वक्त के गर्द व गुबार से हमेशा महफूज रही। दास्तान के कारी को कब्ज़ा व काबू में रखने के लिए दास्तान निगार के पास जितने हरबे होने चाहिए, मीर अमन ने उन तमाम हरबों का बखूबी इस्तेमाल किया है और उस फ़न में मीर अमन बहुत हद तक कामयाब भी रहे। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। और हाँ, एक मिनट ज़रा मैं आप लोगों को आंसर दिखाई भी नहीं, फटाफट मैं आगे बढ़ा दी। ये मैं आप लोगों को आंसर दिखा दे रही हूँ ताकि आप लोग लिख सकें। ये मैं पढ़ नहीं रही हूँ क्योंकि बहुत ही लंबा वीडियो शूट हो जाएगा, तो जितना लंबा है आप लोग लिख सकते हैं, वरना आप लोग तो बहुत ज़्यादा समझदार है, इसको छोटा कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन कि बाग़-ओ-बहार की नस्र की क्या अहमियत है। बाग़-ओ-बहार जो है ना ये लिखा गया, तो इसकी नस्र में क्या अहमियत है ये आप लोगों को बताना है। तो उर्दू नस्र की तारीख़ में बाग़-ओ-बहार को लाजवाल तसनीफ़ समझा जाता था और इसके मुसन्निफ़ मीर अमन दहलवी को उर्दू में सादा नस्र निगारी का मुवज्जिद कहा जाता था। यह भी हकीकत है कि बाग़-ओ-बहार की नस्र निगारी और उसकी सादगी व रवानी से उर्दू नस्र निगारों को यह तहरीक मिली कि नस्र को शायराना हरबों से अलग करके हम उसे आज़ादाना तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम यह कहें तो बेजा नहीं होगा कि बाग़-ओ-बहार सलीस और रवा नस्र नवीसी की अव्वलीन तजर्बागाह है। मीर अमन ने अरबी व फ़ारसी रिवायात और शायरी के ग़ुलबा को दरकिनार करते हुए उर्दू नस्र को अपने असल बुनियादों पर खड़ा करके खड़ा करने का हौसला दिखाया है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। इतना लंबा आप लोग लिख सकते हैं और वैसे ज़्यादा लंबा भी आंसर नहीं दिया गया है, बस इतना ही है, यहाँ तक है, तो आप लोग इतना लंबा आंसर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज की जिनसियत ज़ाहिर करते हुए जुमले बनाइए। यहाँ पर कुछ अल्फाज दिए गए हैं और इसका आप लोगों को जिनसियत ज़ाहिर करना है जुमले में, यानी कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, मुअन्नस है कि मुज़क्कर है, ये आप लोगों को सेंटेंस में यूज़ करके बताना है। तो देखिए सबसे पहला लफ्ज़ है तदबीर। तदबीर ये एक मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। तुम्हारी तदबीर कारगर हुई।
अमानत, ये भी मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग है, ज़िंदगी खुदा की अमानत है। वीरानी, ये भी मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है, मुफलिस की ज़िंदगी में वीरानी कार्य फरमाई है। सीरत, ये भी मुअन्नस, इस किताब में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है। बदनामी, ये भी मुअन्नस है, तुम्हारी गलत हरकत से हरकत से मेरी बहुत बदनामी हुई। सारा जितना भी अल्फाज दिया गया है सब का सब क्या है, मुअन्नस है। ठीक है, ये उर्दू ग्रामर से क्वेश्चन पूछा गया है। सात नंबर क्वेश्चन, ये भी उर्दू ग्रामर का ही है। मुतरादिफ़ात या हम मानी लफ्ज़ बताइए। इस यहाँ पर कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं और इसका आप लोग को मुतरादिफ़ यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द आप लोगों को लिखना है। बादशाह या फिर सुल्तान, दोनों का मतलब एक ही है। तहकीक या फिर तजर्बा, दोनों का मतलब एक ही है। शविया या फिर शक्ल, बात एक ही है। पीर या फिर मुर्शिद, इल्म व दानिश या फिर नाबैना या अंधा, आप बोल सकते हैं। सबका यहाँ पर हम मानी अल्फाज दे दिया गया है। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। आठ नंबर सवाल की दर्ज ज़ैल अल्फाज के मानी बताइए। यहाँ पर कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं और इसका आप लोगों को मानी बताना है। मर्द अजमी का ईरानी आदमी, मुखलसी का मतलब होता है छुटकारा या फिर निजात, मुजरिम का जुर्म करने वाला, मुहर्रम का राजदार, ज़ालिम का जुल्म करने वाला, तदबीर का हल, ठीक है, बंदिश का पाबंदी, दगदगा का अंदेशा या फिर धड़का।
तो ये था ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर सिक्स Baag O Bahar नाम के चैप्टर का टोटल सोल्यूशन। I hope आप लगभग क्वेश्चन का आंसर जानते होंगे क्योंकि सारा क्वेश्चन चैप्टर से उठाया गया है और चैप्टर में आप लोग ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई आज की इस वीडियो में समझ में आया तो वीडियो को क्या अपने पास ही रखेंगे, दूसरों के पास भी शेयर कीजिए, दूसरों तक भी शेयर कीजिए, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक कर देना है और कमेंट में लिख कर भी बताना है कि हाँ जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई वो चीज़ें समझ में आई है। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।